लगातार धनबाद की अगर हम बात करें तो बिजली की लचर व्यवस्था देखने को मिलती है। वहीं साथ ही साथ पूरे विश्व में अब सोलर सिस्टम को लेकर, सोलर पावर को लेकर लगातार लोगों के अंदर जागरूकता देखने को मिल रही है। हालांकि अभी भी अगर हम भारत में बात करें तो काफ़ी कम लोग ऐसे हैं जो सोलर एनर्जी को लेकर जागरूक हैं। कई जगहों पर इसका इस्तेमाल सही ढंग से हो रहा है, लेकिन अगर हम धनबाद की बात करें तो काफ़ी कम संख्या में ऐसे लोग हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है हरिंदर सिंह जी। आपको बता दूं कि पिछले कई वर्षों से इन्होंने अपने घर में सोलर एनर्जी पैनल लगा कर रखा है और इसी से वो इस्तेमाल करते आ रहे हैं। हम इनसे विस्तार से बातचीत करते जानने का प्रयास करते हैं कि कब इनको ऐसा लगा कि अब इन्हें इसे अपने घर में इंस्टॉल करना चाहिए, इसके इंस्टॉलेशन के बाद से क्या कुछ इनको परिवर्तन देखने को मिला, अब ये बिजली का कितना उपयोग करते हैं और साथ ही साथ अगर बरसात के दिन होते हैं तो उसमें किस प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। हरिंदर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद।
आपसे ये जानना चाहिए कि आपने इस सोलर पैनल को लेकर कब आपको लगा कि इसका इंस्टॉलेशन कर लेना चाहिए और ये कितना बेनिफिट देगा आपको, कब इसका एहसास?
2013 के पहले कई बार ऐसा एहसास हुआ कि एक एक दिन, दो दो दिन, दो घंटे, चार घंटे तो लोड शेडिंग होती थी। तो ये लगा कि भाई जितना मैं जो मैं वो लगाया था, इन्वर्टर लगाया था, बैटरी लगाया था, तो बैकअप उतना नहीं मिलता था। कभी लोड शेडिंग के चलते जो मूल कारण है कि एक दो दिन लाइन चली गई, तो ऐसे परिस्थिति में मुझे लगा कि मेरा बैटरी फुल चार्ज रहेगा और हैवी बैटरी लगाऊंगा और बिजली का कनेक्शन के अलावा भी सोलर का भी मैं पैनल यूज़ करूं, तो इससे है कि मेरा कितना बैकअप दो तीन दिन मुझे चाहिए, यदि लाइन शटडाउन भी हो जाए तो मेरा इलेक्ट्रिसिटी कंप्लीट है। ऐसे मैं 2011 में अहमदाबाद गया था, तो भुज, सूरत, राजकोट एरिया में गया तो घर घर में मैंने देखा कि सोलर पैनल लगा हुआ है, तो वहाँ तो डीसी करंट थी। तो मैंने डीसी करंट, डीसी अप्लायंस के लिए मैंने बहुत ट्राई किया, झारख झारखंड में रांची, जमशेदपुर, ये इवन पटना, धनबाद और बोकारो में तो ये चीज़ें थी नहीं उपलब्ध। मुझे लगा कि जैसे वो राजधानी है झारखंड या पटना बिहार के राजधानी है तो वहाँ मिल सकता है, तो वहाँ मुझे आइडिया नहीं मिला। तब मैं कई बैटरी वाले किससे कांटेक्ट किया कि मुझे हाइब्रिड इन्वर्टर चाहिए, और भी 2000 वाट का, क्योंकि मेरा कंजम्पशन जो है, मेरा डबल स्टोरी बिल्डिंग आप देख रही हो कि कम से कम तेरह चौदह कमरे हैं, तो बारह सौ चौदह सौ तो मेरा यूनिट मतलब यूज पर डे पर आवर भी मेरा खर्च होगा। तो मैं 2000 वाट के लिए प्रयास में था। तो हुआ कि एक पटना के ही ट्रू पावर कंपनी से जुड़े हुए थे, एक धनबाद के ही जो बैटरी सेल करते हैं, देव बैटरी वाले, तो उन्होंने ही मुझे पटना वाले का नंबर दिया। उनसे मैं ट्रू पावर वाले से दिल्ली में कांटेक्ट किया, तो उस समय तीन ही कंपनी बनाती थी, टाटा, एच बी एल और ट्रू पावर। तो ट्रू पावर जब कंपनी जो जहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है या उनके जो सी ओ वगैरह हैं उनसे बात किए, तो उन्होंने मुझे सारा एस्टिमेट दिया और जो बैटरी का जो एजेंसी जो यहाँ पे है तो उसके थोड़ा ट्रांसपोर्ट से मेरा माल आया। तो ये चीज़ हुई कि मेरा तीन दिन चार दिन भी यदि बिजली का सप्लाई नहीं रहे तो मेरे घर में अंधेरा नहीं रहेगा। टीवी हो, टूलू पंप हो, आपका फैन और बल्ब तो कहना नहीं है, सब वो चलता है।
गर्मी के दिनों में तो परेशानी नहीं होती होगी, लेकिन बरसात के दिन में अगर हम बात करें तो क्योंकि क्लाउडी एरिया रहता है,
कभी नहीं, तीन सौ पैंसठ दिन। यदि मैंने कहा ना कि तीन दिन भी लाइन यदि कटी रहती है बिजली की सप्लाई की, तो मेरे घर में बत्ती जलती ही है। यानी कंप्लीट मेरा बैकअप इतना है कि वो बारह सौ वाट जो है, मैं कम से कम एक बार फुल चार्ज हो जाए तो दो दिन तीन दिन मैं मैनेज करके यूज कर लेता हूँ।
इस दौरान आप जब सोलर पैनल के इस्तेमाल से AC, फ्रिज, ये ये तमाम चीज़ों का भी
ये सारी चीज़ें चलती है। मेरे घर में आप AC देख रही हो, दो दो मेरे यहाँ फ्रिज भी है, टूलू मोटर भी है हाफ एच पी का। तो ये है कि जब टूलू मोटर चलाना है तो एट ए टाइम 500 वाट यूज़ करता है, तो उस समय थोड़ा दो दो दूसरे अप्लायंस है उसको फ़ैन वगैरह, फ्रिज को तो बंद नहीं करता हूँ, टीवी और फ़ैन वगैरह को थोड़ा बंद करता हूँ। तो हाँ हाँ, मेरा 24 घंटे कभी दो तीन तीन दिन भी लाइन नहीं रहे, कटी रहे।
यानी थोड़ा सा प्रिकॉशन लेकर सभी चीज़ रन कर सकते हैं।
मेरा सिस्टम क्या है कि ऐसे मुझे 2000 वाट का वो हाइब्रिड इन्वर्टर नहीं मिला, 1600 वाट का हाइब्रिड इन्वर्टर मिला, तो उसका 80 परसेंट आउटपुट होता है। इनपुट तो 1600 वाट और आउटपुट 80 परसेंट, यानी कम से कम 1200 वाट एट ए टाइम, मतलब मैं मैं बिजली को यूज़ कर सकता हूँ।
अगर हम बात करें धनबाद में काफ़ी लोग परेशान रहते हैं बिजली को लेकर, तो उन्हें आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? और क्या आपने करीब दस साल पहले इसके इसे लेकर जद्दोजहद की थी, हाँ लगभग नौ दस साल हो रहे हैं, तो अब क्योंकि आप आपको उस वक्त परेशानी हुई थी, आज ये सारी चीज़ें थोड़ी सी ईजिली अवेलेबल है, लोगों को क्या जागरूक करना चाहेंगे इसको लेकर?
तेरह में, दो अगस्त 2013 में। हम्म। देखिए, एनर्जी तो किसी भी कंट्री के लिए वो विकास का माध्यम होता है, मगर हमारे यहाँ जो रिसोर्सेस हैं, चाहे हाइडल का हो चाहे थर्मल इलेक्ट्रिसिटी का हो, तो जो पॉपुलेशन है उसके अनुकूल वो प्रोडक्शन होती नहीं है। तो आम नागरिक को ये चाहिए कि कम से कम ये जो अक्षय स्रोत है, जो रिन्यूएबल एनर्जी है, तो उसको, क्योंकि कोयला वगैरह ये तो रिन्यू रिन्यू अनरिन्यूएबल है, तो इस पे डिपेंडेंट हो कि सोलर से एक बार थोड़ी लागत लगती है। मैं जैसे बताया कि नब्बे हज़ार मेरा इंस्टॉल करने में लगा, ये ऐसे भी आप इन्वर्टर लगाते हो तो करीब चालीस, तीस, पैंतीस, चालीस हज़ार लग जाते हैं। तो यदि थोड़ी सी हिम्मत करो तो घर में तो एक तो बिजली के लिए आपको कोई कमी नहीं रहेगी, और लोड जो है ना इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड पे जो सप्लाई है वो घटेगा। आइए एक नेशनलिटी की बात है, आपके सोच की बात है,
यानी आप एक आम नागरिक को तो बेनिफिट होगा, साथ ही साथ ही इनडायरेक्टली और डायरेक्टली रूप में कंट्री को भी।
कंट्री को बेनिफिट होगा। मेरा, मैं एक टीचर हूँ, मेरा अल्टीमेट गोल यही है कि मेरे कंट्री को बेनिफिट मिले।
हाँ, दूसरे लोग यदि गरीबों के घर में <laughs> बल्ब वो तो वो यूज नहीं कर पाएंगे, इन चीज़ों को एफर्ट नहीं कर पाएंगे, तो कम से कम हम यदि बिजली उनके लिए भी बचा के रखें, हम सोलर सिस्टम को अपनाएं तो उनके लिए बिजली बचा के रखें तो एक गरीब के घर में उजाला तो होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। मतलब एक रूम दो रूम में रहते हैं और उनको बिजली अफोर्ड करने के लिए उतने पैसे नहीं है, मतलब वो सामर्थ्यवान नहीं है। तो ऐसे यदि हम बिजली बचाएं उनके लिए तो उनके घर में तो उजाला होगा, पहली बात। दूसरा चीज़ है कि हम जो जो हमारा ये जो ये कोयले का भंडार जो इस पे ज़्यादा, क्योंकि डेढ़ सौ साल से ज़्यादा डिपॉजिट नहीं है कंट्री में, थर्मल पावर यूनिट जो है ना, वो चीज़ें बिजली को उतना सप्लाई कितना देगी, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, तो हमको तो इस पे तो सोचना ही पड़ेगा। आज नहीं हो दो साल, दस साल, पाँच साल के बाद आपको ये इस पे विचार करना पड़ेगा, क्योंकि चाइना हो, बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं कि वहाँ पे ये सन रे पे ज़्यादा डिपेंडेंट है, वो अपनी ज़रूरत को पूरा करते हैं, मगर बिजली की उपयोगिता ये ज़्यादा ज़रूरी है कि जितना हमें यूज़ है, यदि अनावश्यक हम हीटर ना चलाएं, अनावश्यक हम बल्ब ना जलाएं, अनावश्यक हम टीवी ना चलाएं, क्योंकि वो आपके लिए ही नहीं, एक राष्ट्र के लिए भी हित की बात है कि एनर्जी सेव तो हमारा कंट्री जो है वो डेवलप करेगा। जितना भी है, ये हम लोगों को जागरूक करना चाहते हैं। पर्यावरण के दृष्टि सबसे इम्पोर्टेंट है कि कोयला हो या हाइडल, अभी जोशीमठ की घटना देख रहे हैं तो वहाँ वो हाइडल पावर प्रोजेक्ट बनाने के चलते वो तीस हज़ार की आबादी जो है वो शहर ही ख़त्म हो रही है। तो ये कहीं ना कहीं पर्यावरण, हाइडल बनाए चाहे आप थर्मल बनाएं, आप थर्मल बना रहे हैं तो कोयले का डिपॉजिट आप जो है ज़मीन के नीचे से निकाल रहे हैं, हाइडल बना रहे हैं तो आप बहुत बड़ा जो लार्ज एग्रीकल्चर का एरिया है, बहुत से जो हैबिटेंट लोग हैं उनको शिफ्ट करना पड़ता है, तो इन चीज़ों से तो बच सकते हैं। मैक्सिमम लोग, ये मैं चाहूँगा कि सोलर एनर्जी को यूज़ करें कि इससे कि आपका हित, आपके घर का उजाले में तो कोई कमी नहीं आएगी, मगर एनर्जी सेव होगी, जो कि हम दूसरे डायरेक्शन में, चाहे इंडस्ट्री हो और भी कुछ ज़रूरत हो, वहाँ पे हम इसको यूज कर सकते हैं।
तो बिल्कुल आपने सुना, हमने आज बातचीत की हरिंदर सिंह से जी और इन्होंने बताया कि 2013 में ही इन्होंने अपने घर में ये सोलर पैनल, आप मेरे पीछे देख सकते हैं, इसे इंस्टॉल किया था और इसका काफ़ी बेनिफिट इनको मिला है। साथ ही तौर पर इन्होंने ये भी बताया कि ना सिर्फ इससे इनका खुद का बेनिफिट हो रहा है, बल्कि पर्यावरण की दृष्टि से अगर हम देखें तो ये वाकई में एक ऐसी चीज़ है जिसका इस्तेमाल हर एक इंसान को करना चाहिए, क्योंकि सोलर एनर्जी जो कि सभी को मिल रहा है और ये रिन्यूएबल है, इसे हम बार बार यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो नॉन रिन्यूएबल चीज़ है उसका हम बार बार इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो उन चीज़ों से हम लोगों को बचना चाहिए और क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ गई है तो ज़रूरत है कि लोग भी अब इन चीज़ों को अपनाएं। इससे ना सिर्फ आपके खुद का बेनिफिट होगा बल्कि हमारे देश और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो पृथ्वी और पर्यावरण, इन सभी के लिए वाकई में एक बहुत सही पहल है। अब देखते हैं कि कितने लोग जागरूक होते हैं और इससे इलेक्ट्रिसिटी की जो समस्या है इससे भी इन सभी को निजात मिलता है। अपने सहयोगी संतोष के साथ Shambhavi Singh, the news post, Dhanbad.